रंगों का त्योहार Holi, फागुन मास की पूर्णिमा को इस त्योहार को मनाया जाता है। वैसे एक दिन नहीं है जिस दिन Holi मनाई जाती है, और सिर्फ रंग ही नहीं है जिससे Holi खेली जाती है। लठमार Holi, फूलों की Holi और फिर रंगों की और पानी के साथ Holi, यानी Holi के त्योहार के बहुत सारे रंग हैं। जितने रंग उतने ही तरह से Holi मनाई जाती है। और एक दिन नहीं बल्कि बहुत दिन पहले से इस त्यौहार को मनाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। अब बरसाने की Holi तो आपको पता ही है, लेकिन आज हम बात करेंगे काशी की Holi की, जो कि 5 दिन पहले से शुरू हो जाती है। अब इसके पीछे की परंपरा क्या है वो भी आज हम आपको बताते हैं। तो Banaras यानी वाराणसी यानी काशी की Holi जो कि 5 दिन पहले शुरू हो जाती है और जिसे रंग भरी ग्यारस के नाम से भी जाना जाता है, यानी इसी के साथ शुरू हो जाती है Holi की परंपरा और शुरू हो जाते हैं Holi के रंग। वैसे कहा यह भी जाता है कि बाबा भोले माँ पार्वती के संग Holi मनाते हैं, यानी कि उनका गौना करवा के बुलाए थे, जिसके बाद खुशी में इस परंपरा को शुरू किया गया था और रंगों के इस त्योहार से उस खुशी को मनाया गया था। तो बाबा विश्वनाथ ने माँ पार्वती के संग गुलाल खेलकर Holi मनाई थी और हिंदू धर्म की जो मान्यता है उसके हिसाब से विश्वनाथ रंग भरी एकादशी के समय में ही Holi का रंग बिखरना शुरू हो जाता है। वैसे 357 साल पुरानी ये परंपरा है और वैसे ये भी कहा जाता है कि इस दिन बाबा भोलेनाथ हिमालय से माँ पार्वती का गौना करा कर लाए थे, जिसके बाद गुलाल के साथ उनका स्वागत किया गया था और उन्होंने माँ पार्वती संग Holi मनाई थी और इसी दिन से इस परंपरा की शुरुआत हो गई थी और इसीलिए इसको कहा जाता है काशी की Holi, जो बिल्कुल अलग अंदाज में मनाई जाती है। यानी जहां एक तरफ आप बरसाने में हर तरह के रंग देखेंगे, जिसमें फूलों की Holi, लठमार Holi, रंगों की Holi, पानी की Holi नजर आएगी, वहीं यहाँ पर भी यानी कि काशी में भी Holi मनाने की एक अलग परंपरा है जो कि बाबा भोलेनाथ के साथ जुड़ी हुई है। एक और परंपरा जिसके मुताबिक भक्त टेढ़ी नीम इलाके से महंत आवास में बने देवी पार्वती के मायके से बाबा विश्वनाथ का गौना कराकर विश्वनाथ मंदिर के लिए निकले थे। इसी दौरान भक्तों ने बाबा विश्वनाथ और मां पार्वती की चांदी की मूर्ति का दर्शन किया था और फिर उन पर अबीर गुलाल जमकर बरसाया था। वैसे 357 साल पुरानी ये परंपरा आज भी जारी है। हाँ, पता ज़रूर बदल गया है। अब महंत आवास का पता बदल चुका है, जिसमें प्राचीन महंत आवास काशी विश्वनाथ मंदिर के कॉरिडोर में आ गया है। तो विश्वनाथ मंदिर के पूर्व महंत कुलपति तिवारी ने ये बताया कि जिस तरीके से विवाह की कुछ रस्में निभाई जाती हैं, यानी विवाह से पहले 4-5 दिन पहले तमाम रस्में परंपराएं शुरू हो जाती हैं, इस दिन को भी यानी कि इस Holi को भी ठीक उसी तरीके से मनाया जाता है। हर दिन की अपनी परंपरा है और उसी अंदाज में Holi के इस त्यौहार को मनाया जाता है।